हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को इस यूट्यूब चैनल में और हम बात करने वाले हैं बेहद ही इम्पोर्टेंट रिपोर्ट को लेकर के। तो आइए इसके एक एक पॉइंट को देखते हैं और समझते हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं इंद्रधनुष अभ्यास 2020 को लेकर के, जिसका पांचवा संस्करण 24 फरवरी से शुरू हो चुका है। भारतीय वायुसेना यानी कि IAF और ब्रिटिश Royal Air Force यानी कि RAF के बीच शुरू हो चुका है। ये संयुक्त वायुसेना अभ्यास है जो कि भारत और ब्रिटेन के बीच हो चुका है शुरू। अब यदि हम बात करेंगे कि ये जो अभ्यास शुरू हो चुका है किस पर फोकसित है, तो base base defence and force protection इस पर ये आधारित है, फोकसित है, यानी कि आधार रक्षा और बल रक्षा सुरक्षा पर ये फोकसित है। यदि हम बात करें कि ब्रिटिश वायुसेना के 36 लड़ाके इसमें शामिल हो रहे हैं, जैसा कि आप फोटोग्राफ में देख रहे हैं कि 36 ब्रिटिश लड़ाके इसमें शामिल हो रहे हैं। वही यदि भारत की बात की जाए तो भारतीय वायुसेना के जो गरुड़ फोर्स है उसके 42 लड़ाके इसमें शामिल हो रहे हैं और ये रहे गरुड़ फोर्सेज। यदि हम बात करें कि इसका आयोजन कहाँ किया जा रहा है तो इसका आयोजन Hindon air Hindon air force station जो कि गाजियाबाद में है, यूपी में, वहाँ पर इसका आयोजन हो रहा है। यदि हम हिंडन एयरफोर्स स्टेशन को लेकर के बात की करें तो दुनिया का आठवां और एशिया का सबसे बड़ा एयरबेस है हिंडन एयरबेस, जो कि गाजियाबाद यूपी में है। अब हम बात करेंगे कि वर्तमान में वायुसेना के प्रमुख कौन है, यानी कि एयर चीफ मार्शल कौन है, तो राकेश कुमार सिंह भदौरिया। और ये रहे राकेश कुमार सिंह भदौरिया, जैसा कि आप फोटोग्राफ में देख रहे हैं। यदि हम बात करें कि इसका स्थापना यानी कि एयरफोर्स का स्थापना कब किया गया था, तो 8 अक्टूबर 1932 को। भारतीय वायुसेना का मुख्यालय कहाँ पर है, तो दिल्ली में है। अब हम कुछ और भी इम्पोर्टेंट यूके के बारे में समझ लेते हैं। यहाँ पर जानेंगे यूके यानी कि ब्रिटेन, राजधानी है लंदन, मुद्रा है पाउंड स्टर्लिंग, प्रधानमंत्री हैं बोरिस जॉनसन और ये रहे बोरिस जॉनसन। गृह मंत्री हैं प्रीति पटेल जो कि भारतीय मूल की हैं और ये रहे प्रीति पटेल। यदि विदेश मंत्री की बात करें तो हाल ही में ऋषि सुनक को बनाया गया था जो कि भारतीय मूल के हैं, तो ये ब्रिटेन के वित्त मंत्री हैं। विदेश मंत्री वर्तमान में हैं डोमिनिक राब और ये रहे डोमिनिक राब। यदि हम यूके के अपर हाउस को यदि बात करें कि यूके के अपर हाउस को क्या कहा जाता है, तो house of lords. Lower house को क्या कहा जाता है, तो हाउस ऑफ कॉमन्स। अब यूके को मैप में भी हम देख लेते हैं।
यहाँ पर देख सकते हैं मैप में ये है अपना कंट्री India और ये है सीधा यूके। तो उम्मीद है कि वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।